कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत ही अच्छे से ख्याल रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, क्या आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है? क्या कहा नहीं किया है? ऐसा क्यों किया है दोस्तों? इसी वक्त मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, पैसा बिल्कुल ही नहीं लगता इस काम का दोस्तों। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं ये बात करूँगा कि आप तुर्की का इलेक्ट्रॉनिक eVeSA जो कहते हैं वो कैसे अप्लाई कर सकते हो। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों, बट एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि मैं कोई immigration कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूं, तो अगर आप इस वीडियो से कुछ भी ले रहे हैं तो अपने रिस्क पर ले रहे हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आपके सामने मैंने तुर्की की ऑफिशियल वीज़ा एप्लीकेशन सिस्टम की साइट खोली है और सबसे पहले मैं एफ ए क्यू में गया हूँ, क्योंकि आप में से बहुतों को क्वेश्चंस होंगे कि ये क्या होता है, कितनी एंट्री मिलेगी, क्या फ़ी है, कितना प्रोसेसिंग टाइम है। तो ये सारी चीज़ें, एलिजिबिलिटी क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे कवर अप हैं। जैसा कि आप देख रहे हो सब तरह की इन्फॉर्मेशन है, आप इसको देख सकते हो। हाँ, नेशनैलिटी के हिसाब से कुछ कुछ रिक्वायरमेंट है ही। देखिए ये दिया है are eligible for e visa, वो अगर रिक्वायर्ड क्राइटेरिया मेंटेन करते हैं तो ये आपको फ्रंट पेज से पता चल जाएगा कि जैसे इंडिया भी है, लेकिन हाँ कुछ स्पेशल कंडीशंस इंडिया के लिए लगाए गए हैं, आई मीन इंडियन सिटीजन्स के लिए, जो कि हम लोग आगे जाके देखेंगे। ठीक है, और आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं और बाकी भी जितने क्वेश्चंस हैं आपको उसमें बहुत आपको मिल जाएगा, जैसे कि मुझे रिफंड मिलेगा कि नहीं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, वो सब है, वो सब आपको इससे अच्छी तरह पता चल जाएगा। अब मेन पेज पे गए, तीन सिस्टम, तीन स्टेप का है, अप्लाई करना, पेमेंट करना, डाउनलोड। अप्लाई करना, अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए, वहाँ पर पासपोर्ट वाले पे क्लिक कीजिए, वो आपको अगले पेज पे ले जाएगा। थोड़ा पेशेंस में सबसे पहले अपनी कंट्री सेलेक्ट करना है कि इसके जो आपके आपको ट्रैवल डॉक्यूमेंट है। तो जैसे मैंने इंडिया कर लिया यहाँ पे, मान लीजिए, या हाँ चलिए इंडिया से ही शुरू करता हूँ। मान लीजिए आप इंडियन सिटीजन हैं, आपके पास ऑर्डिनरी पासपोर्ट है, तो यहाँ पर आप पहले तो कैप्चा एंटर करना, और ऑनेस्टली दोस्तों मैं कैप्चा एंटर करने में अक्सर मिस्टेक करता हूँ, पता नहीं क्यों, ये मेरी प्रॉब्लम है। हाँ, आपका डेट ऑफ अराइवल करना के लिए कैसा होगा, अराइवल डेट आज से तीन महीने के अंदर होना चाहिए और उसके बाद कितना दिन के लिए वैलिड रहेगा ये देखिए। तो मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए एक डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ठीक है, अप्रैल का एक डेट उठा लिया, फ़ी पॉपुलेट हो गई, एंट्री टाइप भी पॉपुलेट हो गई। ठीक है, अब अगले पेज पे चलते हैं। अब देखिए नेशनैलिटी के हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चन आता है। जैसे बाकी क्वेश्चंस तो ठीक ठाक हैं, लेकिन एक इसमें आप फोर्थ पॉइंट देखिए कि आपके पास वैलिड वीज़ा और वैलिड रेसिडेंस परमिट इन कंट्रीज़ का में से किसी एक का होना चाहिए, Schengen countries, US, UK, Ireland. ठीक है, अगर आप इस पर चेक करोगे तभी आप आगे जा सकते, मतलब एज एन इंडियन सिटीजन अगर आप ये क्राइटेरिया मीट करते हो तभी आप Turkey का वीज़ा अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो आप रेगुलर वीज़ा अप्लाई करो। तो मैं ये चेक करके फिर आगे जाता अज्यूम करता हूँ कि है, ठीक है, आगे जाता हूँ। अब बहुत सिंपल है यहाँ दोस्तों, ये देखिए, अगर आपको न, आपसे एक से ज़्यादा लोग हों, जैसे मान लो कपल हस्बैंड वाइफ जा रहे हो, तो ऐड न्यू पर्सन का नीचे लिंक, लिंक है, उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैं बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये रियल नहीं है, ठीक है। आप अपने पासपोर्ट के हिसाब से दीजिए। गिवन नेम, आपका फर्स्ट नेम जिसको बोलते हैं, surname, date of birth, place of birth, mother name, ये सब आप अपने हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट के हिसाब से दीजिए। Father name, passport number, passport issue date, passport expiry date, ये सब अपने हिसाब से दीजिए। और देखिए क्योंकि इंडियन नेशनैलिटीज़ को एडिशनल रिक्वायरमेंट्स भी हैं कि आपको उन कंट्रीज़ के डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए अगर हैं तो, ऑफ कोर्स उसके बिना आप eViza नहीं कर सकते हो। तो देखिए वहाँ पर है टाइप ऑफ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स और किस कंट्री से आपको इशू हुए हैं, वो दोनों सवाल वहाँ पर आपसे पूछे गए हैं, तो आपको वो भी आंसर वहाँ पे करना ही पड़ेगा। Document expiry date, email, phone number, address. और फिर इस तरह से आप नेक्स्ट पेज पर जाकर वहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको अपने अपलोड जो पूछे जाएंगे वो, और जो आपको पैसे देने हैं वो जो फ़ी आपने देखी थी वहाँ से दे दो बस। उसके बाद अगर अप्रूव हो गई, you are all good to go. Email address valid देना, मेरे तरह से सैम्पल नहीं, क्योंकि इसी पे सब प्रोसेसिंग की डिटेल्स आएंगी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो। चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही आगे जाइएगा। धन्यवाद।